नमस्कार बहुत स्वागत आपका इस बुलेटिन में मैं हूँ आपकी साथ अवंतिक अश्रिवास्तव चुनावी महास संग्राम पर सबसे पहले फोकस चतीजगड के विधान सबाच चुनाव में 7 नमबर यानि कि कल पहले चरंड का मद्दान है 20 चीटों पर मद्दान होना पहले चुनाव में भाजपा की साख दाव पर लगी हुई है भाजपा की दिगजों को लेकर लगातार ये चर्चा है कि हाई प्रोफाइल ग्राजनन गाउं सीट पूर्मुख्यमत्री डॉक्टर रमन सिंग नाराइट पूर्सीट पूर्मत्री केदार कर्शब कॉन्दा ग पर चुत्रकोर सीट पर कॉंगर्स की प्रदेश अध्यक्ष और सांसा दीपक बैच कॉंडा गाउं से मत्री मोहन बरकाम कॉंटा सीट पर मत्री कवासी लखमा की साख दाव पर और ऐसे में कल का मतदान और ज्यादा महत पूर्ण हो जाता है तो कल पहले चुरन का मतदान सा 7 नमबर यानि कि कल 20 सीटों पर वोटिंग होगी कुछ ऐसी सीटे हैं जहां पर लगातार दिगजों पर नजरे रहींगी क्या कुछ यहां पर पार्टी की साख रहती है किस प्रकार से मतदान को लेकर जागरुकता लोगों में दिखाई देती ये भी देखने वाली बात क्य आगे का फैसला भी निर्बर करेगा बस्तर की 12 सीटें बहुत जादा मैतपोर और 36 गड़ में पहली चुरन की वोटिंग के लिए प्रचार का शोर थम चुका है क्यानिडेट्स अब डोर टू डोर प्रचार पर लगे हुए पहली चुरन की 20 सीटू पर दो अलग-अलग समय पर मद्दान होना आपको ये भी बता दें 7 नमबर को बोटिंग यानि की कल है और पहली चुरन की 20 विदानसवा क्षित्रों में कुल 223 उमीदवार चुनावी मैदान पर है पहली चुरन की जुनाव के लिए 5304 बतदान केदर बनाए गए ये आकड़ों के जरी पूरी इंफरमेशन हमने आपके सामने रख दी है लेकिन बड़ी बात ये कि तमाम ऐसी पार्टियां जो की लगातार प्रचार में ताकर जोक रही थी उन पर निगरानी रहेगी और ये देखने वाली बात कि कल वोटिंग परसंटेज इन 20 चीचों को लेकर क्या कुछ रहता है आपको बताए कि डो टो डोर कैम्पेरिंग लगाता चल रही है क्योंकि पहली चुरंट के शुनाव के लिए प्रचार बहुत पहले ही थम्चुका था दूसरे चुरंट के लिए भी लगातार मतदाताओं को अपने पक्ष में करने की कोशिश करते हुए तमाम दिगज नजर आ रहे हैं लेकिन 7 नवंबर यानि कि कल का देने एक बार फिर से बहुत मैतपोन हो जाता है बीजेपी और कॉंग्रेस के तमाम वरिष नीताओं पर सभी की नजर है तमाम पूर्व मंत्री इसमें शामिल हैं तमाम ऐसे लोग जो की पार्टी में भी अच्छी खासी ऐसियत रखते हैं जैसे दीपक बैच के हम बात कर रहे थे उनकी सीट पर भी लगातार नजरे रहेंगी कौन कहां पर आमने सामने हैं ये भी हम आपको दिखा रहे थे और साथी साथ जो घोशना पत्र में वादे किये गए हैं ये कितना असर डालते हैं ये देखने वाली बात होगी कॉंग्रेस और बीजेपी की तरफ से क्या कुछ दावी हैं ये भी हम आपको लगातार दिखा रहे हैं और एक कंपारिजन की तौर पर लगातार आप ये देखिए तेंदू पत्ता संगराकों को 6,000 रुपे देने का परमानक बोरा देने का वादा कॉंग्रेस की तरफ से बीजेपी में जहां पचपन सो है इसका दाम युवाव को 50 पीज़ी सबसेटी पर कर्ज रहेगा ये वादा बीजेपी की तरफ से भी हुआ है इन दाबों में इन बादों में कितना दम है ये भी देखने वाली बात और कितना असर ये दोनों चीजे डालती है ये कल भी सपष्ट होगा से बीवानिल के तौर पर भी आप इसे कह सकते है क्योंकि जो जादा सीटों पर बहुमत हासिल करेगा उस पर तो बात हो नहीं है लिकिन इन बीज सीटों को लेकर 36 गड़ का माहौल आप कहीं न कहीं बता सकेंगे मैतरपून बात ये भी कि नक्सिर प्रभाविच शेत्रे हैं कई सारे ऐसे अती संवेधन श्री लिलाके जहाँ पर निगरानी सुरक्षबलों की भी काफी पुक्ता रही है और उसी के चलते समय में कई बार डिफरेंसिस भी आपको देखने को मिल सकते हैं तब यह ऐसी जगह जहाँ पर काफी जादा इंटीरियर रिजिन पढ़ता है बहाँ पर समय कुछ और दिया गया है कल की वोटिंग बहुत जादा मैतरपून एक तरेके से आप आकलन कर सकेंगी कि आने वाले समय में 17 नवंबर को जब मदान होगा और उसकी बार जब नतीजे 3 देसंबर को आएंगे तब क्या कुछ रूप रेका 36 गड़ में इसे लेकर देखने को मिलती है वोटिंग पोसंटेज जुसे बढ़ाने के लिए कौन कहां से मैदान में ये भी आप देख लीजे कवर्दा सीट विजज़ शर्मा वसस मोहमद अखबर रहने वाले हैं सीट कवर्दा की है मापको दिखा रहे हैं मोहमद अखबर कदावर नेता कॉंग्रेस पार्टी के लगातार ये दम भरते हुए कि जीतेंगी तो कॉंग्रेस पार्टी ही हाला कि कितने ही सही साबित होते हैं उनके ये माइने ये भी देखने वाली बात होगी विज़ज शर्मा है बीज़पी की तरफ से प्रत्याशिये कवर्दा में इस सीट पर भी वोटिंग होनी है कुल मिलाकर तमाम दिगट चुनावी मैदान में उनकी साक भी कुल मिलाकर दाव पर लगी हुई और ये देखने वाली बात कि कल वोटिंग परसंटेज के अंतर के तौर पर आप क्या तस्वीर उभरते हुई देखेंगे खेर अगर सीट को लेकर भी ये जानकरी हम आपके साथ साजा करें 233 मतदान दल मतदान केंद्रों के लिए रवाना होने वाले हैं ये भी बड़ी बात कड़ी सुरक्षा के बीजुने रवाना किया जाएगा अती समवेदन चील चेत्रों को लेकर भी जानकारी कि मतदान दल रवाना होना शुरू हो गए है अती समवेदन चील चेत्रों में बुर्गुम मतदान केंद्र जहां 10 सदस्वे का दल रहेगा हेलिकॉप्टर से रवाना कल पहले चुरन का मद्दान और उसी के चलते ये तैयारियां पहले ही अपने इस तर पर चुनावायों पूरी करता हुआ ये उसी तरफ सुरक्षा बलो की तैनाती बहुत जादा खास रहेगी इन मायनों में के नकसल पर भाविच शेत रहे हैं ये सभी और मत्दान में बादा डालने के कोशिश नकसलियों के तरफ से हो सकती है और उसी के चलते पूरी सक्रियता के साथ यहां पर सुरक्षा बल भी क केंद्री अर्धसानिक बल के साथ अने अजेंसियों की जवान वी मोचा बंदी करने वाले हैं ती सम्विदन शील क्षेत्रों कुलिकर जानकारी कि चेसों से जादा मदान के दरूपर तीन स्तर्य सुरक्षा गेरा रहने वाले है यहां पर सुरक्षेत्रों के साथ नावंबर को बस्तर संभा के बारा ब्रदन संभर शेत्र में चुनाव प्रेक्रिया संपन होगा चुनाव खादवाई को सुरक्षेत्र यहां विरस्तर तर्गस संभा देत्ताने के लिए DRT, STF, COBRA, BASTHR, BASTHR, BSF, ITB, PSSB यहां चुनाव आएक से आवोंगे अन्य सुरक्षबल, तदा सीमावर दिराजी के महाराश चात्रिणाना, उडिस्दा अंधर प्रदेश के स्पेशल प्रोसेस प्रेकर बॉर्डर लाका तदा अंधरनी शेत्र में लागाता नक्सल वजरी अभियन संचावित की जा रही है नक्सल समधरी शेत्र का अधर पर 600 से अधिक महाराश के दिर में स्पेशल पोसेस तदा C.P.F तानाइत की जा रही है अन्य मदान के दिर में भी केंदिरा अर्थ संचावित के लिए इस जिमदारी में बारे के लिए अधिक साथ नौबर को मदान के दो तक पहुंचे और अपना मदार दियार को प्रयों करें पस्तर आईजी सुन्दराजपी को जो की लगातार अपील कर रहे थे कि ज़्यादा से ज़्यादा मदान में शामिल होने की कोशेश अगर जनता करती है तो इससे बड़ी सफलता सुरक्षा बलों के लिए कुछ नहीं होगी नक्सल प्रभावेट चेत्रो को लेकर अगर कही न कहीं डर किस्तिती है तो इसके लिए भी सुरक्षावल पुरी तरह से तैनात है विदान सभा का मदान होना है ऐसे में आज मदान दल अपने-पने मदान केंदर जा रहे हैं अर इस वक्त मैं हिश्टों रूम के बाहार हूं और देश प्रभावन हैं जो हम सांत्यपुन मदान करने के लिए वह मदान छनर के लिए जा रहे हैं पहली बात जो है यह महिला कमांडो चुनाओ के मैदान में उतर रहें हमेशा सही यह नक्षियों से दो-दो हद करने वाले महिला कमांडो इस बार जो है सांती पुरन चुनाओ कराने की तयारी में मरत्य पुर्ण भूमी का निबार है नों से जानते हैं sill kolej डूथ的 यह पुरन गांडी में चिंद्धि की जुनाओ कैते हैंता है मेरा नाम चिंस की आतो आपको भीचार चारज़ पेशिता चल धर एंस भीच में आप टो जह रहार आप तो काझ लग ढ़ , पारी बार अप चुनाओ हैं तो आपको एक्स्युनिक्स नीश को है या दू एक्सप्रेयंस तो नहीं है जाके वहाँ सींखने का मुखा मी देगा तो आप कहा करने वादे रामा राइए अचाहीं के रहने वादे ना जैसा कि बता रहे हैं कि पहली बार इनका यह चुनाओं है और पहले चुनाओं में इनको अरंग के अनुभाह नहीं है लेकिन यह सबीर ज़रा सामनी रख दीजे दर्शकों के क्योंकि कल मद्दान है सुरक्षा के लिए आसे भी बताईए का और राजनितिक भूमिका क्या कुछ है यहाँ पर यह भी समझाईए जी बिलकुल कल मद्दान होना है उसके लिए जबी राजनिती दल जो प्रचार थमने के बाद संपर कर रहे हैं राजनिती की दलों की बात करें तो बीचीपी कॉंग्रेस काफी उनके कार करता घर घर में पहुंच रहे दस्तक दे रहे हैं लोगों से अपने पक्ष में वोट करने की अपील कर रहे हैं इधर प्रचाशन की बात करें तो प्रचाशन कल की तैयारी को लेक दिग गई पहली बार महीला कमंडो वहां पहुंचके चुनाओ का काम करेंगी और सुरक्षा के लिए पुक्ता इन्जाम करेंगी बात करेंगे तो राजिति दलों में जो मुकाबला है यह चित्रकूर विधान सबा में काफी कड़ा मुकाबला माना जा रहा है जो कि वहां के पही जगदपूर बस्तर यह दो विदान सबा संबाग और दूसरी बात है कि ये एक मात्र बस्तर संबागों का अनराष्टिश समानी सीट together इसलिए मुकाबला काफी टक्कर होगा तो कह सकते हैं कि जो चुनाओं को लेकर जहां प्रशासर पुरी तरह अलट है और मुस्तेज है तो वही राजीन दल के जो कार करता है नेता है प्रत्यासी वो पुरी तरह जनता के द्वार पहुंच चुके हैं और अपने पक्ष मे वोट मांगने के लिए अपिल कर रहे हैं अब रही बात सुरक्षा को देखते वही अलट मोड में रखा गया डोन से नजार रही है, हेलिकाप्टर से भी निग्रानी रखी जा रही है बंस्कौाड बल को अलट मोड में रखा गया अभिशेख शुक्ली जी भी फोन लाइन पर जोटरा इनका भी हम रोख कर लेते हैं अभिशेख जी आब राजरेतिक लिहाज से तो कल का दिन बहुत जादा मैतुपून होगा ही लेकिन सुरक्षा के लिहाज से हर प्रदेश जानना चाहेगा कि 36 गड़ कहां खड़ा है मैदान में है बस्तर की बात करें तो बस्तर को जाएक कोना है कोंटा कवासी लखमा लगातार वहां से विधायक बने हुए है और सरकार में फिलाल मंतरी है कड़ा मुकाबला वहां पर है उसके लोगा बीजेपी के पूरुमंतरी महेश गागड़ा बीजापूर से है केडार कर्शपूर मंतरी विजेपी के नरायाणपूर से है और कर्मा परिवार से दन्तिवारा से जविन धर्मा मैदान में है तो बहुत कड़ा मुकाबला है श्री निवास पता भी रहत है कि दीपक पैज मैदान में है जो प्रदेश अध्याक शहर सांसद है तो कड़ा मुकाबला यहां पर है और हाई प्रोफाइल सीटों पर चुना हो रहा है और बस्तर पर नजर इसलिए भी सब की है क्योंकि देखिए यहां पर एक तरफा वोट पड़ता रहा है बतब सिस्टी फोटी का रेशियो हमिशा रहा है और फिलाल बीजेपी के पास एक दीजी सीट नहीं है और बीजेपी इसको वापस पाने की कोशिश कर रही है बस्तर ही है ऐसी ऐसा सम्भाग जहां कहा जाता है कि अगर अब बदाताओं को प्रभावित कर तो सब्ता तक पहुंचने का रास्ता बड़ा आता है तो यह बहुत एहम है उसके रावार राजनान दौमें पूर्मुक्रमंत्री एवन सिंग मैदान में है तो बहुत हाई प्रोफाइल है जो अब तक लगातार उनके पास चल रही है का वर्दा की बात कर लो मुहम्मद अ सब्सक्री है इस वक्त तो वो यहां पर मैदान में अकूर्ड है लगातार इलाकों में लगातार को सफलता पूरुपरावित रहीग में है तो पहले फेस में सब की नजर है तो चतित गड़ नहीं बलकि पूरे देजवर की नजरे इस वक्त बस्तर और पहले चरण की बीज़ी जो पर है चलिए देखने वाली बात कल क्या कुछ होता है बहुत शुक्रिया आपका भी शेक जी जानकारी के लिए शिनिवास आपक जो फे़िया बहुत चुक्रिया आगे बरते वे बात करेंगे दुर्ग से अगली बड़ी खबर की जहां सीमाज भूपेश बगेल का आज दुर्ग दुरुर सातिसात भिलाए यहाँ पर भी मुख्यमत्री आज पहुँचेंगे रोट शो का आयूजन है चुनावी शुनका प्रचार बरने की कोशिश एक बार पर से 36 गड के मुख्यमत्री भूपेश बगेल की तरफ से कुथ्रेल में इस बार सभा कायज़न कर रहे हैं। प्रचार बरने की तरफ से 36 गड में रचार प्रसार की भूमी पर लगातार काबिस। रोचो के अलावा सभा को भी वो संबोधित करने वाले हैं। तो ये दो प्रमुख करिक्रम, दो प्रमुख नेताओं के लगातार बीज़पी के पक्ष में माहुल बनाने की कोशिश रती इस गड में चलती आ रहे हैं। पतलगाओं में भी सभा है। और जांजगीर जले में भी हिमंता बिस्वा सर्मा का रोचो आज आप देखेंगे। रोचो के अलावा सभा को भी संबोधत करने वाले हैं यहां कि मंता बिस्वा सर्मा जांजगीर में यही जानकारी के रोचो के साथ-साथ तमाम लोगों की मौझूदगी आज होगी। और एक और बड़ी जानकारी के दुसरकार के लिहास से जुसमें एक बड़ा फैस्ता सामने आता है के दुसरकार ने प्रवरता निदेश वाले के आग्रह पर महादेव सटिबाजी आप पर प्रतिबंद लगा दिया है। इंडिकेट के कला फीडी की ओर से की गई जाच और उसकी बाद शतिजगण में महादेव बुक पर शापे मारी की बात की गई है। आपर बैन लगाने का फैसला किया है। आगे बढ़ते हैं विलासपुर से अगली बड़ी खबर जहां आरपीफ ने 13 लाग की चुनावी सामगरी जब्त की है। दो दुनों में स्टेशन से साथ लाग तेरानवी हजार कैश भी मिल चुका है। 24 लाग 95 अजार का सोना चांदी भी मिला है। तो लगातार पुलिस की सक्रियता के चलते हैं सफलता। आकड़े पिछले बार की चुनावी सामगरी एक बार फिर से मिली है। पहुंच गया है लगातार उत्बात मचा रहा है। हाती खेतों में लगी खड़ी फसल को रौंद कर बरबात कर रहे हैं। ग्रामीड पटा के किसाहरी हातियों को बगाने की भी कोशच कर रहे हैं। और धर वन विभाग ने लोगों को हातियों से दूर रहने की चेतावनी दी है, सला दी है। युकि ये बड़ा संकट पैदा हो सकता है अगर रहाइशी इलाकों में एक बार फिर से हातियों के तरफ से रुखिया जाता है। तो ये तस्पीरे आप देखिए, देरात की ये तस्पीरे सांग्याई है, ग्रामीडों के लिए रात बिताना भी मुश्किल हो गया है, तिकि अगर रहाइशी इलाकों में पहुंचते हैं हाति, तो पस्तों को तो नुक्सान पहुंचाते ही हैं, मकानों को रुख्रति गस् चित्रों की ओर ना है, ये तस्पीरे आप देखिए, और कांकेर से अगली बड़ी खबर जहां पुलिस नकसली के बीच मुटबेड हुई है, मुरनार की जंगल में मुटबेड को लेकर सूचना, पुलिस ने एक नकसली को पकड़ दिया है, सर्चिंग के गरान दो आई-ई बरामत की जा चुके हैं, चुनाव में बाधा डालने की साज़िश, जोसे लेकर लगातार हम आपको जानकरी दे रहे हैं, पुलिस जवानों को सफलता की तौर पर आप इससे कहेंगे, क्योंकि मतदान कल है और उससे पहले भी नकसली की तरफ से तमामी कोशिशें की कुल मि बिलाकर चुनाव में बाधा पैदा की जा सके, कांकेर की तस्पीर आप देख रहे हैं, पुलिस नकसली की बीचे मुटबेड एक बार फिर से एक नकसली को पकड़ भी लिया है, पुलिस की जवानों ने, सर्चिंग के दौरान दो आई-ई-डी भी बरामत किये गए हैं, च मैच में 60 लगा रहे थे, श्री देवी आप के जरिये 60 खेला जा रहा था, हजारों का 60 पट्टी भी इनके वाले से जब्त हो चुका है, सिविल लाइन पुलिस की तरफ से कारवाई की गई है, और बहुत ज़रूरी थी केंद सरकार की तरफ से वो कारवाई जिसमें तमाम 60 बाजी आपस को बैन किया गया, क्यूकि 36 गड़ में अलग-अलग स्तर पर आप इस तरह की चीज़ों को देखेंगे, और बास एक कबर हम आपको लगातर बता रहे हैं, दो सचोरिय एक बार फिर से पकड़े गए हैं, श्री देवी आपका जिकर हैस में, हजारों का 60 परटी और इसी के साथ बुलिटिन में फिलाल इतना ही, देखते रहे हैं, न्यूस इठी